नमस्कार दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ रोज़ की तरह आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो हमारी वीडियो कुछ ज़्यादा दिनों के बाद आ रही है। इस समय हमारा स्वास्थ्य नहीं सही है, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों के साथ में आज बहुत ही धमाकेदार tips लेकर के आई हूँ, जो कि आपके काम को बहुत ही आसान कर देगा और आपके ढेरों पैसे भी बचेंगे और अपने समय की भी बचत होगी। क्या होता है, सबसे पहली tips है हमारे जूते को लेकर के, जैसे बच्चों के स्कूल के शूज होते हैं, छोटे हो जाते हैं तो उनको पहनाने में बहुत ही दिक्कत होती है। तो इस तरह से एक चम्मच ले लीजिए और चम्मच साइड पीछे में रख दीजिए डोरी खोल करके। उसके बाद आप पहनाएँगे तो जूता बहुत जल्दी से पहन लेगा बच्चा और कोई भी दिक्कत नहीं होगी। ऐसे बहुत देर लगती है तो इस तरह से देखिए पैर डाल करके और चम्मच डाल दीजिए इस तरह से और उसके बाद चम्मच को थोड़ा बाहर निकालेंगे, बस जूता हमारा हो जाएगा। देख सकते हैं, ये देखिए कितनी आसानी से जूता हो गया है। तो है ना कमाल की चीज़, हम इंडिया वाले हैं, जुगाड़ से ही काम करते हैं। तो देखिए ये हमारा जूता हो गया है। अगर छोटा हो जाता है तो हम इसको बेकार समझ के रख देते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये tips आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी। अगली tips हमारी है इस तरह की कैरी बैग को लेकर के, जो कैरी बैग कपड़े वाली होती है वो वाली बैग है, उसको आप क्या करें, साइड से थोड़ा सा कट कर लेंगे। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि इसका क्या होगा, तो इसका बहुत ही यूजफुल tips है जिससे कि आपके बहुत सारे काम हो जाएंगे और एक भी पैसा नहीं खर्च होगा और आपकी कैरी बैग भी सुरक्षित रहेगी। तो ऊपर का पार्ट मैंने कट करके रख लिया है। अब इसको हम किस यूज में लाएंगे, तो इसको हम फोल्ड कर लेते हैं। जितना <clears throat> कोई भी छोटे-छोटे टुकड़े में कट करेंगे, इसको काट लेंगे तो इसमें ढेर सारे लेयर निकल आएंगे और इससे हमारे बहुत सारे काम हो जाएंगे। तो इस तरह से देखिए इसको मैंने राउंड में कर लिया है। अब इसको गोल शेप में कट कर लेते हैं, चाहे तो निशान लगा लें, नहीं तो कैंची से ऐसे ही इसको गोल शेप में काट लेंगे। तो देखिए इस तरह से काटने के बाद में आप देखेंगे कि ये बहुत ही अमेजिंग सी tips बनके तैयार हो जाएगी, जिससे कि हमारे बहुत सारे काम हो जाएंगे। अगर आप लोग चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी करना। तो इस तरह से देखिए इसमें बहुत सारी लेयर तैयार हो गई हैं। तो अब चलिए इसका कहाँ पे यूज करेंगे, किस तरह से यूज करेंगे, तो आप लोग देखते रहिए। तो इस तरह से इसको हम एक डब्बा ले लेते हैं, कोई भी डब्बा जो हमारे पास खाली पड़ा हो, तो जैसे विक्स का डब्बा है, आपके पास जो भी डब्बा हो वो ले लीजिए। इस तरह से इसमें डाल देंगे। अब ये हमारा बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइजर बनके तैयार हो गया है, जिससे कि हम अपने बहुत सारे काम कर सकते हैं। तो इसमें थोड़ थोड़ा सा डाल देंगे हम, कोकोनट ऑयल डाल दें या कोई भी ऑयल डाल दें, किसी भी ऑयल से काम हो जाएगा। तो इस तरह से थोड़ा सा डाल देंगे और ये अंदर तक पूरा पहुंच जाएगा। उसके बाद में आप देखेंगे इससे बहुत सारे काम हो जाएंगे। <clears throat> तो इस तरह से देखिए डाल दिए हैं। अब चलिए क्या होता है, जैसे कि हम कभी पार्टी या कहीं गए तो मेकअप करते हैं और लिपस्टिक लगा लेते हैं, ढेर सारी हो जाती है, फिर उसको छुड़ाना बहुत ही ऐसे कपड़े से साफ़ करो तो नहीं साफ़ होता है। तो इस तरह से हम आपको लगा कर दिखा रहे हैं कि कोई भी चाहे जितनी गाढ़ी लिपस्टिक हो, आपकी ये चुटकियों में साफ़ हो जाती है। तो इस तरह से देखिए हाथ पे हम लगा करके दिखा रहे हैं कितनी गहरी लिपस्टिक है। अब इसको छुड़ाने के लिए आप सोच रहे होंगे ये कैसे छूटेगी, तो इसको आप यही जो ये कागज़ है इसी से आप इसको रिमूव कर सकते हैं।
छोटी सी tips है, लेकिन ये बहुत काम की है तो इस तरह से ले लीजिए और लेने के बाद में आप देखेंगे कि ये बिल्कुल ज़रा सा समय लगेगा और आपकी लिपस्टिक बिल्कुल भी इसमें दाग नहीं रह जाएगा। कहीं भी आप जाएँ तो आपको अगर हटाना है तो इस तरह से इस डब्बे को आप अपने पर्स में डाल सकते हैं और जैसे कभी कभी होता है कि कलर जो नहीं लगाना है वो लगी है, उसको किस तरह से रिमूव करें तो इस तरह से ये कोकोनट ऑयल से आप लिपस्टिक को छुड़ा सकते हैं और इसको आप अपने पर्स में रख लीजिए, जब भी आपको यूज़ करना हो तो आप यूज़ कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ ये भी tips आप लोगों के लिए यूज़फुल होगी। अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना और अपनों के साथ में शेयर करना ताकि हर कोई इसको यूज़ में ला सके। तो इस तरह से अब बंद करके और इसको आप अपनी पर्स में रख लेंगे। तो अगली tips हमारी क्या है कि सिलेंडर पे लगाइए बिंदी और फिर देखिए कमाल। तो क्या होता है जैसे कि सम सिलेंडर हमारा कहीं भी रख देते हैं और वहाँ से अगर हमको बाहर निकालना है, गैस ख़त्म हो जाती है तो उसको हम हटाने के लिए उसको हम फर्श पे खिसकाते हैं तो क्या होता है, जैसे कि सिलेंडर हमारा जहाँ से हम खींचते हैं तो वहाँ एक निशान सा बन जाता है फर्श पे तो वो बहुत ही गंदा लगता है, फिर छूटता नहीं है। तो इस तरह से इसको रख लेंगे तो चाहे तो इस तरह से खींच लें। जैसे कभी कभी होता है बिंदी के जो रैपर होते हैं वो हम कूड़ा समझ के फेंक देते हैं। तो इसको इस तरह से देखिए, कहीं भी आप इसको सिलेंडर को इधर उधर कर सकते हैं, ये आसानी से खिंच जाएगा और एक भी दाग हमारे फर्श पे नहीं पड़ता है। कहीं भी आप रखेंगे तो देख सकते हैं कहीं भी हमें दाग भी नहीं लगा और हमारा काम भी आसानी से हो गया। उम्मीद करती हूँ ये भी tips आप लोगों के लिए बहुत ही यूज़फुल होगी। अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। अगली tips क्या है, चलिए एक ले लेते हैं। कोई भी बाउल ले लीजिए, कटोरी हो जो भी आपके पास है वो आप ले सकते हैं। उसमें एक चम्मच डाल देंगे हम बेकिंग सोडा, जो कि मीठा सोडा हम खाने में यूज करते हैं। उसी में डाल देंगे थोड़ा सा कोलगेट एक या आधा चम्मच के करीब, और उसी के हिसाब से हम इसमें थोड़ा सा डाल देंगे। अगर आपके पास डिश बार है तो वो डाल दीजिए, नहीं तो आप एक चम्मच सर्फ डाल दीजिए। और सर्फ डालने के बाद में आप देखेंगे ये बहुत ही अच्छा एक क्लीनिंग का काम करेगा। तो इस तरह से तीनों को हम मिक्स कर देते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद में देखिए कितना इसका रिएक्शन अच्छा होता है। इसके बाद में हम एक और चीज़ डालेंगे जिससे कि हम ये ये बहुत पावरफुल बन कर के रेमेडी तैयार हो जाएगी। इसको हम कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए इसमें हम थोड़ा सा विनेगर डालेंगे, जो वाइट विनेगर जो चाइनीज़ फ़ूड में हम डालते हैं वही विनेगर एक चम्मच डालेंगे। और डालने के बाद में आप देख सकते हैं कितना अच्छा इसका रिएक्शन हो रहा है। अब ये हमारा बहुत ही अच्छा क्लीनिंग का काम करेगा। तो आप लोग इसको यूज में ला सकते हैं। कहीं भी आपको लगे कि हमारा टाइल्स गंदा है या हमारा किचन का फ्लोर गंदा है, उसको आप अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। ये एक चम्मच है लेकिन ये बहुत ही कमाल का है। तो चलिए हम इसको कहाँ पे यूज करेंगे आप लोग देखते रहिए। तो इसको हम कभी-कभी होता है वॉश बेसिन हमारी गंदी हो जाती है, उसको साफ़ करने के लिए हम या तो फिर हार्पिक का यूज़ करते हैं या कोई और चीज़ डालते हैं तो उससे हमें दिक्कत होने लगती है। तो इस तरह से इसको हम चम्मच की सहायता से डाल देंगे और डालने के बाद में कोई भी ब्रश ले लीजिए, उससे थोड़ा सा इसको रगड़ेंगे और डालते ही ये देखेंगे कि कितने अच्छे से क्लीन करता है। बिल्कुल भी जैसे टोटी हो गई, ये सब गंदी हो जाती है तो इसको हम चुटकियों में साफ़ कर सकते हैं। आप कोई भी ख़राब ब्रश ले लीजिए, इस तरह से रगड़ेंगे तो देख सकते हैं कितने अच्छे से ये क्लीन हो रहा है। बिल्कुल समय नहीं लगता है आपका और बड़ा ब्रश है तो उससे और जल्दी ही साफ़ हो जाएगा। और ये बहुत अच्छे से क्लीन करता है, चाहे तो आप, आप वॉश बेसिन साफ़ करें या तो अपने किचन की सिंक भी साफ़ कर सकते हैं या टाइल्स भी आप जहाँ पे लगे कि दाग हैं वहाँ पे साफ़ कर सकते हैं। देख सकते हैं कितना अच्छा से ये साफ़ हो गया है और चमक भी आ जाती है। तो उम्मीद करती हूँ आज की tips हमारी आप लोगों के लिए यूजफुल रही होंगी। मैं कोशिश करूँगी इसी तरह से डेली वीडियो लाने की, आप लोगों के साथ में नई नई tips के साथ में फिर से आऊँगी। तब तक के लिए thanks for watching, धन्यवाद। और प्लीज़ आप लोग इसी तरह प्यार और सपोर्ट देते रहिए। मैं आगे मेरे चैनल पे बहुत सारी ऐसी tips पड़ी हैं जिससे आप अपने काम को आसानी से कर सकते हैं। फिर मिलेंगे। Thanks for watching.